क्या आप भी साबुन और face wash लगाते हैं चेहरे पे? तो बिल्कुल भी नहीं लगाएँ। आज इसके लिए मैं एक सॉल्यूशन लेके आई हूँ आपके लिए। ये देखिए, होममेड हमारा ये साबुन है, बहुत ही परफेक्ट है, स्किन के लिए एकदम परफेक्ट है। इसे कोई भी स्किन टाइप लगा सकते हैं। साबुन को या face wash को बिल्कुल भी चेहरे पे ना लगाएं, वो चेहरे को ख़राब कर देती हैं, रूखी कर देती हैं। तो इस face wash को आप ज़रूर यूज़ करें। होममेड है, सारे इंग्रेडिएंट घर में ही मिल जाएंगे और झटपट बनकर तैयार हो जाएंगे। और आप इसे स्टोर भी कर सकते हैं लगभग एक महीने तक। जी हाँ, इसे इस तरह से फेस पे लगाएं, लगभग पाँच मिनट के लिए हल्के से मल लें और बिल्कुल परफेक्ट हो जाता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। इसके लिए हमने लिया है मूंग की दाल। जो हरी मूंग की दाल होती है ना, बस उसे ही आपको ले लेना है। ये इतनी फ़ायदेमंद है कि आपका चेहरा दमक उठेगा दोस्तों, एकदम खिल उठेगा। तो इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो चलिए यहाँ पे हमने चार चम्मच यहाँ पे हरी मूंग की दाल लिए हैं। जो गोटे वाले होती है ना वो ले ले, पीली वाली बिल्कुल भी आपको नहीं लेनी है। ये आपके स्किन को बहुत स्मूथ चिकना कर देता है और साथ में स्क्रब का भी काम करता है। और ये जो मूंग की दाल है ना, चेहरे पे ग्लो आपका ला देगा, एक अलग सा निखार देगा। साथ में यहाँ पे हम मसूर की भी दाल लेंगे। मसूर की दाल आपके चेहरे में थोड़ी सी जो आपकी स्किन की जो टैनिंग है और थोड़ी सी जो डाउन हो जाती है धूप में जाने की वजह से चेहरा थोड़ा डाउन हो जाता है, हल्का सा कालापन हो जाता है, तो उसे ये निखारता है, ग्लो लाता है चेहरे पे मसूर की दाल को। तो इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा और घर में ही ये दाल आपको सारी अवेलेबल मिल जाती हैं। ये दाल को आपको बहुत ही सावधानी से लेना है, इसमें कीड़े वगैरह नहीं होने चाहिए। साथ में यहाँ पे हमने पोहा लिया है, नहीं चिवड़ा, जो चिवड़ा होते हैं या पोहा होते हैं आप जो इसे कहते हैं, तो इसे हमें ज़्यादा क्वांटिटी में नहीं लेनी है, एक चम्मच भरकर ही लेना है हमें। बाकी सबने हमने चार चम्मच लिया है, इसे आपको एक चम्मच ही यहाँ पर लेना है। तो देखिए इस तरह का होना चाहिए, साफ़ सुथरे होने चाहिए, कीड़े बिल्कुल भी लगे नहीं होने चाहिए, नहीं तो आप इसे अच्छी तरह से धूप दिखा लें। अब चलते हैं दूसरी तरफ। यहाँ पे हमने एक मिक्सर ग्राइंडर लिया है और मिक्सर ग्राइंडर बिल्कुल ड्राई होना चाहिए, इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए दोस्तों, इस बात का आप ख्याल ख्याल रखें। अब इन सभी को हम एक एक करके इसमें हम डाल देंगे। तो मूंग की दाल भी डाल देते हैं, चार चम्मच खाने के चम्मच से चार चम्मच लिया है। आप कोई भी क्वांटिटी घटा या बढ़ा सकते हैं, लेकिन चूरा को आपको एक चम्मच ही रखना है। साथ में देखिए मसूर की भी दाल हमने यहाँ पे डाल दी है और साथ में एक चम्मच हमने यहाँ पे पोहा भी डाल दिया है। बिल्कुल साफ़ सुथरी है। अब इसे हम ग्राइंड कर लेते हैं। ग्राइंड आपको तब तक करना है जब तक ये बिल्कुल बारीक ना हो जाए, दरकर दरदरा बिल्कुल भी आपको नहीं रखना है। तो देखिए पल्स, शुरू में पल्स में करें, फिर उसके बाद लगातार इसे आप चला लेते हैं। तो देखिए बिल्कुल पाउडर के जैसे फॉर्म में हो जाते हैं, आटे के फॉर्म में ये आ जाती है। तो इस तरह से आपको लगातार चला के इसको एकदम बिल्कुल बारीक कर लेना है। ये देखिए इसका टेक्सचर आपको मैं दिखा देती हूँ। एक बात और शेयर करूँगी, जब भी आप दाल को इस तरह से ग्राइंड करें ना तो उसके उसे हल्का सा रोस्ट कर लें, जो भी उसमें नमी है वो ख़त्म हो जाएगी और दाल भी अच्छी तरह से यहाँ पे ग्राइंड हो जाती है। तो देखिए कितनी बारीक हमने यहाँ पे दाल को यहाँ पे ग्राइंड कर लिया है। इसी तरह से आपको अच्छे से ग्राइंड कर लेना। अगर छोटे छोटे पार्टिकल्स है तो आप उसे छन्नी से यहाँ पे छान भी सकते हैं। अब कोई भी सीसी यहाँ पे हम ले लेते हैं और ड्राई सीसी ले लेते हैं, जो नम, बिल्कुल नमी नहीं उसमें होनी चाहिए, तो इसे हम कर देते हैं। अगर आपकी स्किन थोड़ी सी ज़्यादा पिंपल्स वाली है तो इसमें आप चुटकी भर हल्दी भी यहाँ पे ऐड करके और मिक्स करके डाल सकते हैं। नहीं तो थोड़ी सी कपूर को हल्के से क्रश कर ले तो उसके बाद डाल लें। तो ये दो टिप्स आपके लिए ख़ास मैं आपको बता दे रही हूँ। बस इसे लगाना कैसे मैं आपको बता देती हूँ। देखिए आधी चम्मच इस तरह से हमने यहाँ पे ले लेना है हमारा face wash. अगर आप सर्दियों में लगा रहे हैं तो इसमें शहद डाल लें और दूध डाल के मिक्स करके कर सकते हैं। अगर स्किन आपकी ऑयली है तो आप इसमें दही डाल के भी लगा सकते हैं। अगर ज़्यादा स्किन ऑयली है तो आप इसे डायरेक्ट गुलाब जामुन गुलाब जामुन दोस्तों मैं कह रही हूँ, गुलाब जल के साथ इसे मिक्स करके आप चेहरे पे लगा सकते हैं। तो सभी स्किन टाइप के लिए अच्छी होती है, जिस स्किन टाइप की है आप उस हिसाब से यहाँ पे लगा सकते हैं। तो देखिए बस इसे हमें यहाँ पे मिक्स कर लेना है दही के साथ। दही क्या करती है, स्किन को बहुत ही स्मूथ कर देती है, बहुत ही अच्छा टेक्सचर लाती है, शाइनिंग लाती है। तो इस दही के साथ यहाँ पे लगाए तो देखिए दही खट्टी होनी चाहिए, दही खट्टी होगी तो और ज़्यादा अच्छा हमारा रिजल्ट आता है। ये देखिए अच्छे से हमने यहाँ पे मिक्स कर दिया है, हमारे ये तैयार है हमारा मिक्सचर। और इसे ज़रूर लगाएं और अब कमेंट करना ना भूलिएगा कि ये effective face wash, homemade face wash आपको यहाँ पे कैसी लगी। इसे स्टोर करें फ्रिज में लगभग एक महीने। और ये देखिए दोस्तों कितनी निखार आई है चेहरे पे, बहुत ही खूबसूरत रिजल्ट आता है। नहाने का तरीका मैं भी बता देती हूँ दोस्तों। नहाने से पहले थोड़ा सा ले उसे मिक्स करके हल्का सा रब कर ले पाँच मिनट के लिए और उसे गुनगुने पानी से या नॉर्मल पानी से अच्छे से धो लें।